नमस्कार मैं प्रग्या आप देख रहे हैं बिहारी निउस कहते हैं एक सफल इंसान के पीछे एक महिला का हाथ होता है अगर हम वर्तमान राजनीती की बात करें तो यह तेस्वी यादव और राजिश्री के लिए एक दम सूट करता है तेस्वी यादव और राजिश्री की साधी के अभी एक साल भी नहीं हुए हैं और तेस्वी यादव एक बार फिर से बिहार की सियासत में सत्ता पर काबेज हो गया है यही वह कारण है जिसको लेकर यह कहा जा रहा है कि राजेश्री तेश्वी के लिए लखी लेडी सावित हुई है तेश्वी यादव अपनी साधी में भले ही बिहार के नेताओं को नहीं बुलाए हो लेकिन साधी के बाद उन्हें सभी ने बधाई और सुबकामनाई दी है तेश्वी यादव अपनी साधी के बाद एक नए तेवर में दिखे हैं चाहे वह पडिवार में चल रहे विवाद को सुलझाना हो या फिर पार्टी के स्तर पर चल रहे तमाम गतिरोध का हो जिसमें हर उस स्थिती को अच्छे से निभाया है तेश्वी यादव ने कारे करताओं को जोस भरते वे कई महत्वपुन बाते कहीं जिसके बाद यह लगने लगा है कि तेश्वी में अब वह गुन है कि वह अब बड़ी से बड़ी सभाओं को संबोधित कर सकते है मीडिया में चल रही खबरों की माने तो राजश्वी तेश्वी के हर फैसले को सपोर्ट करती है जिसका फाइदा तेश्वी को मिलता रहा है कई जोतिशों का मानना है कि तेश्वी की साधी के बाद से इनका किस्मत बदला है कहा तो यह भी चारा है कि कई ऐसी स्थीतियां आई हैं जब राजश्वी तेश्वी के साथ बने रहे हैं कहा जारा है कि इस दोरान कई राजनितिक उचाईयां प्राप्त की है ऐसे में अब तेस्वी यादव एक वार फिर से उपमुख्यमंत्री बनने की राह पर आगे बढ़ रहे है पिछले कुछ दिनों अगर हम तेस्वी यादव के बयान को देखे तो आपको उनके बयान में वो पस्टता साफ नजर आएंगी जो की एक परिपक्व नेता में देखने को मिलता है कहा तो यह भी जा रहा है कि तेस्वी के साथ राजश्री राजनेती के साथ ही घर परिवार में भी उनका साथ निभाती आई है राजश्री जब पहली बार दिल्ली से पटना आई थी तो राबरी आवाज से जो तस्वीरे सामने आई थी उसमें तेजस्वी और राजश्री दोनों का confidence साफ साफ देख रहा था चायवप पूरे घड़ में घूमना हो या फिर राबरी देवी या फिर मिसाब भारती के साथ के सम्बंध रहे हैं राजश्री को लेकर किसी ने नकरात्मक छवी नहीं प्रसूत किया है। ऐसे में यह कहा जा रहा है कि तेस्वी यादव के लिए राजश्री काफी सकरात्मक रहे हैं। तो यही कहा जा रहा है कि तेस्वी यादव के लिए राजश्री सुभ है, भाग्यशाली है। आज के लि